परिचय इस दिख सूचक यंत्र को अपने मित्र के घर ले गया था वे अपने घर में विद्वत का कुछ काम करवा रहे थे हमें खुले तार के अत्यंत निकट दिख सूचक यंत्र से खेर लहे थे अचानक दिख सूचक यंत्र की सूई अकारण ही विक्षेपित हो गई जब हम तार से दूर हटे या अपने पहले वाले स्थान पर आ गई ऐसा क्यूं हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्यूंकि विद्धुत धारा चुम्बक की भाती कारे करती है और विद्धुत प्रभाव उत्पन करती है बच्चों, इस पार्ट में हम चुम्बक की एक शित्रों विद्धुत चुम्बक की एक शित्रों विद्धुत मोटरों तथा विद्धुत जनित्रों के बारे में जानेंगे उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे चुम्ब किये क्षेत्रों एवं क्षेत्र रेखाओं को पहचानना किसी चुम्ब किये क्षेत्र में विद्धुत धारावाही चालक पर बल का वडन करना विद्धुत मोटर की व्याख्या करना विद्धुत चुम्ब किये प्रेरण की व्याख्या करना विद्धुत चुम्ब की ये जनित्र का वर्णन करना घरेलू विद्धुत परिपत को समझना चुम्ब की ये क्षेत्रों एवं क्षेत्र रेखाओं का सिंगा वलोकन कोई चुम्ब की एक्षेत्र किसी विद्धुत धारा तथा चुम्ब की ए सामगरी के चुम्ब की ए प्रभावद्वारा उत्पन होता है हमारे अपने ग्रहफ प्रिथ्वी का स्वयम का चुम्ब की एक्षेत्र है जो की नौ संचालन के दौरान एक महतपून घटक होता है चुम्ब की एक शेत्र का प्रयोग अनेक विद्धत उपकरणों जैसे ट्रांसफार्मर आदी में भी किया जाता है चुम्ब की एक शेत्र रेखाओं की तुलना इस्थरांख उचत्व रेखाओं से ही की जा सकती है जो की मांचत्र पर देखी जा सकती है चुम्ब की एक शेत्र रेखाएं चुम्बकत्व की साधारन परिकलपनाओं की सरल व्याख्या करने में सहायक होती है इन्हें किसी सता के माध्यम से खेत्र रेखाओं की संख्या के रूप में परिभाशित किया जा सकता है। विद्धुत धारवाही चालक जोकी विद्धुत तथा चुम्ब की एक शित्र पर लंबवत हों। इसके परिणाम सोरूप एक ऐसी विद्धुत संचालन शक्ती उत्पन होती है जिसकी दिशा प्रयुक्त चुम्ब की एक शित्र की समानू पातिक होती है। इस प्रभाव को उल्टा भी किया जा सकता है चुम्ब की एक शित्र सीधे चालक से हुने वाला विद्धुत प्रवाह जैसा कि आपने पहले देखा आईए देखते हैं कि क्या होता है यदि हम तार में हो रहे विद्धुत प्रवाह को परिवर्थित कर देते हैं सूचक यंद्र पर पढ़ने वाला प्रभाव भी अलग-अलग होता है तो यदि आप विद्धुत प्रवाह में व्रिद्धी करते हैं तो दिक सूचक यंद्र की सूई के विक्षेपड में भी व्रिद्धी हो जाएगी इससे हमें पता चलता है कि किसी दिये गए बिंदु पर उत्पन हुआ चुम्ब की एक्षेत्र का परिमान तार में प्रवाहित विद्ध धारा में व्रिद्धी होने पर बढ़ जाएगा अब दिक सूचक यंद्र को तार में प्रवाहित हो रही विद्ध धारा से दूर ले जाने का प्रयास कीजिए आप देखेंगे कि जैसे ही तार एवं दिक सूचक यंद्र में दूरी पढ़ेगी चालक में दिये गए विद्ध प्रवाह के दौरा उत्पन चुम्ब की एक्षेत्र घड़ जाएगा मैक्सफैल का कार्क स्क्रू नियम मैक्सफेल का कार्क स्क्रू नियम जिसे दक्षिन हस्त अंगुष्ठ नियम भी कहा जाता है यह बताता है कि विद्धत धारा की दिशा में कार्क स्क्रू घुबाने से विद्धुत धारा की दिशा के साथ साथ चुम की एक शेत्र की दिशा भी नीचे की ओर लंबवत बदल जाती है यदि हम कारक स्कुरू को विद्धुत धारा की दिशा में नीचे की ओर घुमाते हैं और कारक स्कुरू का हैंडल दक्षणा वर्त घुमता है परिवर्तित हो जाती है और वामावर्त हो जाती है। चुम्ब की एक शित्र वृत्ताकार लू से हुने वाला विद्धुत प्रवाहा। आईए अब देखते हैं कि क्या होता है जब वो तार जिसमें हम विद्धुत धारा प्रवाहित करते हैं। वृत्ताकार ढंग से रखा जाता है इसके चारों ओर संकेंद्रित वृत्तों में चुम्ब की एक्षेत्र उत्पन हो जाता है छड़ चुम्बक को धीरे से तार से दूर करने का प्रयास कीजिए जैसे ही हम पाश के केंद्र तक पहुंशते हैं संकेंद्रित वृत्त सरल रेखाओं के रूप में उत्पन हो जाते हैं संपूर्ण चुम्बक की एक्षेत्र एक सरल रेखा के जैसा प्रतीत होता है अब इस पर मैक्सवेल का कारकिस्क्रूनियम लागू करने का प्रयास कीजिए और देखिए कि क्या तार का प्रते खंड एक ही दिशा में चुम्बक की एक्षेत्र उत्पन करने में सक्षम है चुम्बक की एक्षेत्र परिनालिका में विद्धुत प्रवाहा परिनालिका एक विद्धुत धरवाही तार है जो की एक बेलनाकार आकृती में एक दूसरे से अधिक अधिक सटे हुए घुमावों के साथ लिप्टा रहता है या च्छड चुम्बक के समान होती है हर परिनालिका में एक उत्तर ध्रुव तथा एक दक्षिन ध्रुव होता है किसी परिनालिका के भीतर उपस्थित चुम्बकी एक्षेत्र रेखाएं सरल रेखाएं होती हैं और ये इंगित करती हैं कि किसी परिनालिका में सभी बिंदों पर चुम्बकी एक्षेत्र समान होता है परिनालिका का यह शक्ति शाली चुम्बकी एक्षेत्र चुम्बकी ये सामगरी को आकरशित करता है इस प्रकार का चुम्बक विद्ध चुम्बक कहलाता है विद्ध धारवाही चालक का बल हम देख चुके हैं कि किसी चालक से होकर बहने वाली विद्ध धारा चुम्ब की एक शेत्र निर्मेत करती है इस प्रकार निर्मित चुम्ब की एक छेतर चालक के निकट रखे गए छड़ चुम्बक पर बल लगाता है फ्रांसीसी वग्यानिक आंद्रे मेरी एंपियर ने ये पता लगाया कि छड़ चुम्बक भी चालक पर विप्रीत एवं समान बल लगाती है फ्लेमिंग का वाम हस्तिनियम तीन दिशाओं का प्रतिनिधित्व करने वाला स्मरक है आपको अपने बाएं हाथ के अंगुठे तर्जनी और मध्यमा को फैलाना है हर उंगली अलग दिशा की ओर संकेत करती है तर्जनी चुमकी एक शित्र की दिशा में संकेत करती है मध्यमा विद्दुत धारा की दिशा में संकेत करती है अंगुठा गती की दिशा में संकेत करता है इसे फ्लेमिंग का वाम हस्तिनियम कहते है उदारणों में वुफर, सब वुफर, विद्धुत प्रवर्तकादी सम्मिलित हैं विद्धुत मोटर विद्धुत मोटर एक विद्धुत यांतरिक उपकरण है यह विद्धुत उजा को यांतरिक उजा में परिवर्टित करता है आईए देखते हैं कि विद्धत मोटर कैसे कारे करता है मोटर गती उत्पन करने के लिए चुम्बकों का प्रयोग करता है विद्धत मोटर के भीतर चुम्बक का आकरशित करने वाला बल तथा प्रतिरोधी बल मिलकर घूणन गती उत्पन करते हैं पंखे, ब्लोवर, पंप, डिस्क ड्राइव इत्यादी, विद्धित मोटर के कुछ उधारण हैं। वैद्धित चुमकिये प्रेरण चुमकिये क्षेद्र से होकर गती करने वाले किसी चालक द्वारा किया गया विद्धित उत्पादन, वैद्धित चुमकिये प्रेरण कहलाता है। उधारण के तौर पर जनेत्र, विद्धुत परिवर्तक, प्रेरण मोटर, विद्धुत मोटर, तुल्ले कालिक मोटर और परिनालिकाएं आदी वैद्धुत चुमकिये प्रेरण का उपियोग करते हैं। माइकल फेराडे एक अंग्रेज वैक्यानिक, रसायन शास्त्री, भातिक विज्ञानी तथा दार्शनिक थे, जिन्होंने चुमकिये क्षित्र, वैद्धुत चुमकिये प्रेरण, प्रती चुमकिये ता तथा वैद्धुत अबघटन की खोच की। उनके प्रयोगों में चुमबक को गती कराकर विद्धुत उत्पादन करना भी संबलित है। आइए अब तारों की एक कुंडली के भीतर एवं बाहर एक छड़ चुमबक लगाने का प्रयास करें। आप देखेंगे कि तार विद्धुत उत्पादित करने लगते हैं। इसे वैद्धुत चुमकिये प्रेरण कहते हैं। विद्युत जनित्र विद्युत जनित्र यांत्रिक उर्जा को विद्युत उर्जा में परिवर्थित करता है, यह विद्युत आवेश को एक वाहे विद्युत परिपत के द्वारा बहने के लिए बाध्धे करता है. इसके उधारणों में जल-Pump संबलित है जो जल को बहाता है पर जल उत्पन्य नहीं करता विद्धुत जनित्रों का परिचालन वैद्धुत चुम्ब की ये प्रेरण पर आधारित होता है अर्थात जब भी कोई चालक चुम्ब की एक शित्र में जाता है, एक विद्धुत प्रवहा उस चालक में प्रवृत्त हो जाता है यदि किसी कुंडली के भीतर कोई चुम्ब घुम रहा है, तो कुंडली में प्रत्यावर्तिधारा प्रवृत्त हो रही है समान समय अंत्रालों के पश्चाद तत्यवर्ति धारा दिशा बदल लेती है दूसरे प्रकार की धारा दिश्ट धारा कहलाती है जो की समय के साथ दिशा नहीं बदलती घरेलू विद्ध परिपत विद्ध शक्ती जहां प्रियोग में लाई जाती है वहां से काफी दूर इसका उत्पादन होता है विद्ध उत्पादन केंद्रों पर विद्ध का उत्पादन 50 Hz की प्रत्यवर्ति वोल्टेज आवरिती के साथ 11,000 वोल्ट पर होता है विद्ध को विभिनिस्थानों पर उपभोग के लिए उच्च वोल्टेज पर पारिशित किया जाता है ताकि पारिशन के दौरान उर्जा की हानी कम से कम हो विद्ध शक्ती हमारे घरों में तीन तारों द्वारा प्रवेश करती है ये हैं विद्ध में तार यानी लाल तार, उदासीन तार यानी काला तार तथा अर्थ का तार यानी हरा तार विद्ध में तार में 220 वोल्ट का विभाव होता है और उदासीन तार में श्योन्य विभाव होता है अताहा विद्ध में तथा उदासीन तारों के मध्धे विभवांतर होता है 220 वोल्ट घरों में इस्तिमाल किये जाने वाले उपकरणों में विभिन प्रकार के विद्धत परिपतों का प्रियोग किया जाता है। अर्थ के तार को धातों की एक प्लेट से धर्ती में गहराई तक जोड़ा जाता है ताकि उपकरणों के इस्तिमाल के दोरान विद्धुत धारा के रिशाव से तीवर जटका ना लगे। तथा उदासीन तार परस पर संपर्क में आते हैं या वोल्टेज की आपूर्ती में वृद्धी हो जाए। ऐसी परिस्थिती में फ्यूज विद्ध प्रवाह को रोक कर परिपत अधवा उपकरण को खराब होने से बचाता है। के वाहे भाग पर धली हुई लह मिश्र धातूं के चालन के कारण बना होता है। फ्लेमिंग का वाम हस्त अंगुष्ठ नियम विद्ध मोटरों में प्रयोक तो होता है। मोटरों एवं जनितरों में प्रिथक प्रिथक हाथों का प्रयोक किया जाना चाहिए क्यूंकि मोटरों एवं जनितरों के कारण और प्रभाव में अंतर होता है। सारांश आएए हमने जो कुछ सीखा है उसे संगशेप में दोहराएं। चुम्ब की एक शितर एवं चुम्ब की एक शितर रेखाएं कैसे उत्पन होती हैं। किसी चुम्ब की एक शितर में विद्ध धरावाही चालक पर बल। विद्धुत मोटर क्या है और ये कैसे कारे करता है वैद्धुत चुम की ये प्रेरन क्या है और इसके क्या उपयोग है वैद्धुत चुम की ये जनित्र है और ये कैसे कारे करता है घरेलू विद्धुत परिपतों में तारों एवं फ्यूस का उपयोग